डिजिटल मार्केटिंग प्लैन बनाने के लिए हमने कस्टूमर रिसरच की भी बात कर ली और मैंने आपको इंटरिनल ओडिट करने का भी तरीका बता दिया और आप बारी आती है content strategy की content strategy की section के अंदर basically आप अपने client को वो तमाम strategy और tactics बता रहे होते हैं जो आप use करेंगे या client यूज करेगा आपका digital marketing plan implement करके इसके अंदर main चीजें क्या क्या हैं सबसे पहले तो आप 30 दिनों का posting plan अपने client के साथ share कर रहे होते हैं 30 days posting plan मैंने इस course के अंदर different जगों के ओपर emphasis डाला है कि आपने हमेशा अपने client के सामने 30 दिनों का plan रखना है और इसको बताना है कि भाई अगले 30 दिन में ये posting करने जा रहा हूं और इसको approve करवाएं और यही posting plan आपके digital marketing plan का हिस्सा भी होता है इसके अलावा आप sample images और photos भी दिखा रहे होते हैं कि ये मैं images ये photos यूज करूंगा आप videos भी share कर रहे होते हैं कि for example मैं के second week के अंदर एक दिन एक video पोस्ट करूंगा अपने Facebook पेज़ पे वो video कौन सी होगी वो भी digital marketing plan का हिस्सा होती है तो ये जो posting calendar है इसके अंदर ये तमाम चीज़ें आ रही होती हैं इसके साथ processes और workflows की भी detail आप अपने client को दे रहे होते हैं अच्छे ये processes और workflows basically होता क्या है In short processes and workflows are basically the steps which are used by your client in order to implement this digital marketing plan इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं आई ज़रा थोड़ सा उस पे नज़र डालते हैं Processes and workflows के section के अंदर आप information दे रहे होते हैं कि कौन कौन से लोग हैं और उनके क्या क्या रोल हैं और उनके टास्क क्या क्या हैं जो अगले 30 दिनों के अंदर या अगले एक महीने एक quarter या एक साल के अंदर वो कर रहे होंगे For example, पहला जो main role होता है वो content strategist का होता है Content Strategist ज़रूरी नहीं कि वो content को develop भी कर रहा हूँ वो एक plan बनाता है, एक खाका बनाता है, sketch बनाता है, landscape बनाता है और ideas बनाता है कि जिसकी base के ओपर अगले 30 तिन या 2 मेने या 3 मेने का पूरे के पूरे की content strategy डिवेलप हो रही होती है जब content strategist वो plan बना लेता है और information सारी share कर लेता है अपनी टीम के साथ तो अगला role आता है developers का developers क्या करते हैं? developers graphic designing कर रहे होते हैं video development कर रहे होते हैं हर वो काम जो content strategist ने suggest किया है जो ideas दी हैं, उस ideas को actual real form के अंदर, computer के अंदर generate करते हैं और develop करके आगे provide करते हैं अपनी अगली team member को जो अगला team member होता है, वो होता है quality control का यानि के वो शक्स देख रहा होता है कि क्या जो objectives थे जो guidelines client ने दी थी, उसके मताबक ये तमाम content बना है और अगर वो उसके मताबक है तो quality control वाला उसको tick mark करके posting वाले को दे देता है कि भाई, ये आप content ready to post है और आप अपने posting calendar के मताबक इस content को online post करें जब posting शुरू हो जाती है, तो posting के बाद promotion का area आता है कि जिसके अदर paid promotion चल रही होती है, ये भी workflow का हिस्सा है ये भी आपने digital marketing plan के अदर लिखना है और end के अंदर आते हैं maintenance वाले कि आपने posting कर दी, promotion चल रही है, content भी बन चुका है लेकिन reporting के बाद, observation के बाद ये पता लगए कि उसमें कुछ ऐसी चीजे हैं कि जिसको हमने change करना है उसको मैं maintenance का नाम देता हूँ और वो maintenance वाला बंदा फिर उसको based on the requirement या based on the feedback उन चीजों को change कर रहा होता है अब ये पूरा एक workflow है जो content strategist से शुरू हुआ और maintenance वाले पे आकर रुका और ये loop के अंदर बार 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 चलता रहता है तो अगर दुबारा में इसको repeat करें तो content strategist ने idea बनाया उसके बाद जो developer है उसने उस idea को अमली जामा पनाया यानि visually कोई चीज डिवेलप की quality control वाले ने उसको देखा उसको approve किया posting वाले ने post करके उसको promote किया और end के अंदर maintenance वाले ने eventually देखा कि ये content जो है क्या हमारी strategy और objective के मताबिक है तो दोस्तों इन तमाम चीज़ों के बाद आपका जो digital marketing plan है वो implementation stage के ओपर आ चुका होता है तो ये वाला जो portion है कि जिसके अंदर आप अपनी content strategy शेर करेंगे क्लाइंट के साथ इस पर सबसे ज़्यादा time आपने लगाना है क्योंकि मेरे experience के मताबिक ज्यादा तर clients आपकी content strategy को detail के अंदर पढ़ रही होते है